Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं हमारे मैथ्स का एक चैप्टर जिसका नाम है मिक्सचर एंड एलिगेशन। बेसिकली ये रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर के बाद मुझे करा देना चाहिए था, पर पता नहीं कैसे मेरे माइंड से ये स्किप हो गया, जिसकी वजह से ये चैप्टर एक रह गया। तो आज हम करने जा रहे हैं मिक्सचर एंड एलिगेशन का पार्ट वन। आज के पार्ट में हम सीखेंगे थोड़े कंसेप्ट और उनके बेस पे थोड़े से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। कल के पार्ट में हम थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चंस करेंगे और थोड़े से क्वेश्चंस मैं आपको भी प्रैक्टिस करने के लिए दूंगा। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं हम अपना आज का टॉपिक, जो कि है कंसेप्ट ऑफ एलिगेशन। पहले हम पढ़ेंगे कंसेप्ट ऑफ एलिगेशन, इसके बाद हम मिक्सचर के भी कंसेप्ट पढ़ेंगे। तो कंसेप्ट ऑफ एलिगेशन में आप एक डायग्राम देख रहे होगे, मैंने यहाँ लिखा है quantity A, quantity B, quantity C लिखा है बीच में, फिर नीचे मैंने लिखा है quantity C minus B, quantity A minus C. तो ये सब चीज़ें क्या हैं? क्वांटिटी ए और क्वांटिटी बी, बीच में है क्वांटिटी सी, इनका रिलेशन कुछ ऐसा बनता है कि क्वांटिटी ए से हम क्वांटिटी सी माइनस करते हैं तो हमारे पास इस जगह पर आता है quantity A minus C. For example हमने कोई शुगर है, कोई अच्छी क्वालिटी की शुगर ली है हंड्रेड ग्राम, ठीक है, फिर हमने थोड़ी सी गंदी क्वालिटी की शुगर ले ली है, लगा लो फिफ्टी ग्राम। तो क्वांटिटी सी जो होगा ना,
वो हमेशा इन दो टर्म्स के बीच का होगा हमेशा।
सबसे पहली चीज़ की quantity A B C same type की होनी चाहिए। जैसे मैंने शुगर की बात की तो ये तीन, तीनों चीज़ें शुगर ही होनी चाहिए। और क्वांटिटी सी जो है हमेशा इसका और इसका बीच में होना चाहिए, यानी कि क्वांटिटी सी जो है 51 से लेके 99 तक कुछ भी हो सकती है। तो हम सपोज कर लेते हैं कि हमने इनको मिक्स किया और 65 मतलब केजी जो है हम वो जो भी है उसका ट्रेड वगैरह करेंगे। तो हमने क्वांटिटी ए और बी किस रेशियो में मिक्स की, वो रेशियो है ये दो, इन दो टर्म्स की रेशियो कैसे होगा? जैसा कि आप देख रहे हो मैंने यहाँ पर लिखा है हंड्रेड में से हमने हमने क्या करना है, बेसिकली हमने चेक करना है हमारी quantity one, quantity two, quantity three जो होगी वो सेम होनी चाहिए। दूसरी ये जो चीज़ है ये इन दोनों के बीच का होना चाहिए, इनके ऊपर नहीं होना चाहिए या ना नीचे होना चाहिए। फिर जब हमारी ये दो कंडीशन सेटिस्फाई कर गई, हमने इनके सीधे सीधा गैप निकालने हैं। हंड्रेड में से सिक्सटी फाइव माइनस करोगे आपके पास आ जाएगा थर्टी फाइव, और सिक्सटी फाइव में से फिफ्टी, यहाँ पे लिखा है ना सी माइनस बी, सिक्सटी फाइव में से फिफ्टी माइनस करोगे आपके पास आ जाएगा पंद्रह। तो पंद्रह इस टू थर्टी फाइव आ जाएगी हमारी वो रेशियो जिसमें हमने ए और बी जो है मिक्स की होगी। ठीक है, ये आ गई वो चीज़ जिसमें मैंने आपको बता दिया क्या अगर इस जगह पे क्वांटिटी कम होती, फॉर एग्जांपल ये फिफ्टी होती, ये हंड्रेड होती, ये सिक्सटी फाइव होती, तब भी आपने सेम अप्लाई, देखो आपने रटना नहीं है कि ए से सी माइनस किया फिर सी से बी माइनस किया, ये चीज़ें आपने रटनी नहीं है। आपने बस देखना है कि ये वाली क्वांटिटी इन दोनों के बीच की होनी चाहिए। अगर इन दोनों के बीच की है, सीधा सीधा गैप निकाल लो। इनका गैप क्या होगा पंद्रह का, इनका गैप क्या होगा पैंतीस का, तो हमारा फाइनल आंसर आ गया। ठीक है, अब चलते हैं, हमारी एक एग्जांपल ले लेते हैं जिससे आपको ये चीज़ ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। तो हमारी एग्जांपल कह रही है राम ने शुगर ली जिसकी सीपी थी, अ, शुगर ए की सीपी है 85 पर केजी। यहाँ पे हमने लिखा ए, यहाँ पे लिखा बी और यहाँ पे हमने लिख दिया सी। ए की है 85 पर केजी, बी की सीपी है 115 पर KG. He mix them in such a way that the new mixture C has CP of इतना। उसने इन मिक्सचर्स को ऐसे मिक्स किया कि उसकी जो सी सी पी, जो नया मिक्सचर बना, उसकी सीपी क्या होगी, वो होगी 95। तो आपने देखा कि शुगर की बात चल रही है, क्वांटिटी सेम है, और सीपी की बात चल रही है तीनों जगह, तो सीपी भी सेम है। हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। दूसरी चीज़ आपने क्या देखनी थी कि आपकी ये वाली टर्म जो है इसके और इसके बीच में फॉल करनी चाहिए। तो 95 जो है 85 से बड़ा है और 115 से छोटा है, यानी कि 95 इन दोनों के बीच फॉल कर रहा है। अब हम सीधा गैप निकालेंगे, इसका और इसका गैप क्या होगा, 20 का, इसका और इसका गैप क्या होगा, 10 का। तो टू इज टू वन हमारा आ गया, अ, वो रेशियो जिसमें A is to B mix होंगे। क्या किया मैंने, इसका
और इसका गैप निकाला।
वो मैंने इसी की एक स्ट्रेट लाइन में लिख दिया, इसका
और इसका गैप निकाला।
और वो मैंने इसकी स्ट्रेट लाइन में लिख दिया। आपको बस स्ट्रेट लाइन याद रखनी है। अ, बड़ी बार जब मैंने ये चैप्टर पढ़ना शुरू किया था, अ, मैं क्या कन्फ्यूजन्स, अ, कर देता था कि इसका और इसका रेशियोज निकाल, अ, निकालता था मैं, इसका और इसका गैप निकालता था और वो मैं इस जगह लिख देता था। तो यानी अगर मैंने जो गलती की है वो मैं आपको बता दे, देना चाहता हूँ पहले की, ताकि आप वो गलती ना करो। तो इसका और इसका गैप निकाला मैंने यहाँ लिख दिया, इसका और इसका गैप निकाला मैंने यहाँ लिख दिया, तो वो चीज़ मेरी हो जाती थी गलत। तो मैंने इस चीज़ को कैसे याद रखा कि सीधी सी बात है, आपको एक स्ट्रेट लाइन को फॉलो करना है, यानी कि इसका और इसका गैप आप लिखोगे यहाँ पर स्ट्रेट लाइन में आ गया, इसका और इसका गैप आप लिखोगे यहाँ पर स्ट्रेट लाइन में आ गया। ठीक है, तो आपको बस ये चीज़ याद रखनी है, आपको स्ट्रेट लाइन को फॉलो करना है। Next, Ram bought sugar, same CP जो है 85 पर केजी है, अ, शुगर बी की सीपी है 115 केजी। ए लिखा, बी लिखा, यहाँ पर 85 लिखा, यहाँ पर 115 लिखा। He mixed them in such a way that after selling the new mixture C at price of 114 he earned profit of इतना। ठीक है, क्वेश्चन चेंज हुआ है, क्वेश्चन डेफिनेटली चेंज हुआ है। अब मुझे एक चीज़ बताइए, ये जो 114 है वो इससे बड़ा है और इससे छोटा है, यानी इन दोनों के बीच में फॉल करता है, तो 114 हम यहाँ लिख देते हैं। क्या मैं सही कर रहा हूँ? क्या मैं ये चीज़ सही कर रहा हूँ? नहीं, ये चीज़ मैं बिल्कुल भी सही नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि हमने एक ही कंडीशन नहीं देखनी कि ये वाली टर्म इन दोनों के बीच फॉलो करनी चाहिए, हमने दो कंडीशंस देखनी है। दूसरी कंडीशन क्या है कि सेम चीज़ होनी चाहिए। अगर यहाँ पर सीपी की बात चल रही है तो यहाँ पर हम एसपी की बात नहीं कर सकते, हमें सीपी ही चाहिए, तभी हम सीपी सीपी को कंपेयर करेंगे। तो ये क्वेश्चन जो है ऐसे नहीं होगा। सबसे पहले हम ये जो इस एसपी को जो है वो हम सीपी में कन्वर्ट करेंगे, और ये कन्वर्ट कैसे करना है ये चीज़ मैं आपको प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर में बता चुका हूँ। हमारा एक बेसिक फॉर्मूला होता था CP into profit slash loss upon hundred is equals to SP. ये फॉर्मूला होता था। सीपी क्या है निकालनी है हमें, प्रॉफिट कितने का हो रहा है हमें बीस परसेंट का, तो प्रॉफिट यानी बीस परसेंट यानी हंड्रेड से ऊपर जाना है, हंड्रेड प्लस बीस लिखेंगे हम, जो कि बन जाएगा हमारा एक सौ बीस upon hundred is equals to S P. ठीक जा रहा हूं मैं, समझ आ रही है ये चीज़? अगर नहीं भी समझ आ रही तो यानी आपने प्रॉफिट एंड लॉस का चैप्टर नहीं लगाया, आप जाके पहले वो चैप्टर लगा लो, क्योंकि मिक्सचर एंड एलिगेशन में किसी भी चैप्टर का कुछ भी वो जोड़ तोड़ करके इस चैप्टर में डाल सकते हैं। नेक्स्ट चीज़, हमारी प्रॉफिट ये थी, ये ये थी, हमारी एसपी क्या थी? एसपी थी हमारी 114, तो एसपी की जगह लिख दिया हमने 114। अब इसे सॉल्व करते हैं, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स, सिक्स वन ज़ा फिफ्टी फोर, नाइन ज़ा, राइट, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, ठीक है। तो सीपी आ गई हमारी नाइनटीन इंटू फाइव, इसको मैं twenty minus one into five करके देख लेता हूँ, हंड्रेड माइनस फाइव नाइन्टी फाइव, तो सीपी आ गई हमारी नाइन्टी फाइव। अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ए की सीपी है हमारे पास 85, बी की सीपी है हमारे पास 115, सी की सीपी अभी हमने सॉल्व करके निकाली 95। अब देखिए 95 85 से बड़ा है, 115 से छोटा है, यानी 95 जो है 85 से 115 के बीच में फॉल करता है। बस गैप निकाल लीजिए, 85 और 95 का गैप आएगा इधर, क्योंकि स्ट्रेट लाइन फॉलो करनी है, 10। 95 और 115 का गैप आएगा इधर 20, वही टू इज टू वन की रेशियो बनी जो पिछले क्वेश्चन में बनी थी। क्वेश्चन सेम था, मैंने इस जगह 95 को के बजाय यहाँ पर सेलिंग प्राइस मेंशन कर दिया, साथ ही साथ उसका प्रॉफिट मेंशन कर दिया, जिससे आप सीपी निकाल सको, और हमारा वही आंसर आया जो पिछले क्वेश्चन में आया था। नेक्स्ट आ गई हमारी example, a person sold an article at profit of 20%, he sold another article at loss of 20%, the overall profit he gets is 12.5%। अब देखिए एसपी और एसपी की बात चल रही है और तीसरा तो ओवरऑल प्रॉफिट है, तो इसमें हम एसपी सीपी देखेंगे ही नहीं, ठीक है। अब मुझे बताइए कि ये क्वेश्चन पे आपको इस जगह प्रॉफिट दिख रहा है, इस जगह लॉस दिख रहा है, फिर हमें प्रॉफिट दिख रहा है। आप तो कहोगे कि यार प्रॉफिट प्रॉफिट बीच में लॉस आ गया, यानी इसने हमारा क्वेश्चन खराब कर दिया। ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। आपके लिए इसमें कॉमन फैक्टर क्या होना है, सेम क्वांटिटी क्या होनी है, वो है आपकी percentage. Whether profit whether loss पर होगी वो परसेंटेज। हम वैसे ही शुरू करेंगे, ए बी सी मान लेंगे। प्रॉफिट को हम लिखते हैं प्लस ट्वेंटी, ये चीज़ रट लो, दिमाग में बिठा लो। प्रॉफिट को लिखेंगे हम प्लस ट्वेंटी, लॉस को लिखेंगे हम माइनस ट्वेंटी, और बीच में इसका क्या आ रहा है, मीन पॉइंट क्या आ रहा है इसका, प्रॉफिट ऑफ 12.5, तो प्लस 12.5। अब वही चीज करेंगे हम, इनका गैप निकाला क्या होगा, इनका होगा 7.5, ठीक है। अब इसका क्या होगा, हमने क्या किया, हमने ए माइनस सी लगाया इस जगह, ए माइनस सी का रिजल्ट ही आ रहा है ना 7.5, ए माइनस सी लग गया, यानी ये बड़ी टर्म है, ये छोटी टर्म है। अब ये बड़ी टर्म है, इससे इसको माइनस करेंगे। जब आप 12.5 से माइनस करोगे माइनस ट्वेंटी, क्या आएगा 32.5। तो फाइनली हमारी रेशियोज आ गई 32.5 और 7.5। पॉइंट हटा देते हैं, पॉइंट तो किसी काम का नहीं हमारे। 325 और 75, 25 के टेबल से काट देते हैं। सो 25 थ्री ज़ा, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा होता है 100, तो एट ज़ा हो जाएगा 200, ट्वेल्व ज़ा हो जाएगा 300, और उसमें एक और 25 यानी 13, थर्टीन इज टू थ्री आ गई हमारी रेशो। पर क्या उन्होंने रेशो पूछी है? और सबसे पहली बात आई कि ये रेशो आई किस चीज़ की, ये रेशो किस चीज़ की आई। यहाँ पर पिछले क्वेश्चन में था कि आ, हमें सीपी दिया था, सीपी दिया था, फिर हमने एसपी को सीपी में कन्वर्ट किया, तो ये हमारी जो भी रेशो आई थी टू इज टू वन की, वो थी कि क्वांटिटी किस हिसाब से मिक्स हो रही है, यही थी ना। पर अभी जो हमारा थर्टीन इज टू थ्री आया है, ये क्या चीज़ है, ये होगी हमारी हमेशा सीपी, ठीक है। जब हमें प्रॉफिट या लॉस परसेंटेज में दिया हो या फिर जब हमें एसपी में क्वेश्चन दिया हो, तो जब भी ये रेशो आएगी प्रॉफिट एंड लॉस या फिर एसपी में, तो ये रेशो हमेशा हमारी होगी सीपी। अगर सीपी दिया हो क्वेश्चन में तो रेशो आ रही है, तो वो तो हो जाएगी कि आपने जो क्वांटिटी है उसको कितने में हिस्सों में डिवाइड किया। पर सीपी की जगह अगर प्रॉफिट एंड लॉस दिया हो और एसपी दिया हो तो उसकी जगह जो भी ये रेशो आएगी ये हमेशा होगी सीपी। तो हमारी रेशो आ गई thirteen is to six. Next हमारी लाइन क्या कह रही है, हमारी नेक्स्ट लाइन कह रही है कि what is the CP of article second, यानी इसकी बात चल रही है, 3 यूनिट्स की वैल्यू क्या होगी if the total CP is 160। Total CP यानी आर्टिकल 1 प्लस आर्टिकल 2 की जो सीपी है वो 160 है, तो आर्टिकल 1 प्लस आर्टिकल 2 की टोटल सीपी रेशियो में क्या बन रही है, 16 यूनिट्स की। और क्वेश्चन में क्या दी हुई है 160 की, तो 1 की वैल्यू 10 आ गई। उन्होंने पूछी है सेकंड आर्टिकल की सीपी, 1 की वैल्यू 10 है तो 3 की वैल्यू होगी 3 इंटू टेन थर्टी, तो 30 है सेकंड आर्टिकल की सीपी। अगर उन्होंने फर्स्ट आर्टिकल की पूछी होती तो आप 13 को 10 से मल्टीप्लाई कर देते तो 130 आ जाती। तो आप देख सकते हो कि पहले आर्टिकल की 130 आई, सेकंड आर्टिकल की 30 आई, तो दोनों को सम करोगे आपका 160 जो यहाँ पर दिया हुआ है वो भी आ रहा है, आपका क्वेश्चन भी वेरीफाई हो गया। ये है पूरा हमारा एलिगेशन का कंसेप्ट। अब इसके बेस पर हम एक क्वेश्चन करेंगे जो कि मैं आपको अभी अभी एग्जाम्पल में भी करा चुका हूँ।
In what ratio must a grocer mix tea at rupees 60 per kg and uh, 65 per kg so that the selling oh so that by selling the mixture at 68.20 per kg he may gain 10%. अब ये है सीपी, ये है सीपी, यहाँ पर सेलिंग वर्ड दे दिया इन्होंने, हमारा सारा मूड खराब कर दिया, इन्होंने क्वेश्चन खराब कर दिया। अब भाई पहले हमें एसपी से सीपी निकालनी पड़ेगी, तो निकालते हैं, क्या कर सकते हैं, वो और कोई ऑप्शन भी नहीं है। सीपी निकालनी है हमें, हमें क्या आ रहा है, गेन आ रहा है, यानी 110 लिखेंगे divided by 100 is equals to 68.20। ऐसे करते हैं पॉइंट हटा लेते हैं, तो 6820 डिवाइडेड बाय 100 कर देते हैं, पॉइंट हटा, नीचे 100 आ गया, 100 से 100 गया, इससे ये गया, सीपी आ गई हमारी 682 डिवाइडेड बाय 11, सिक्स ज़ा टू ज़ा, सीपी आ रही है हमारी 62। ये चीज़ याद रखो, सीपी आ रही है हमारी 62। पहले आइटम की जो मिक्स वो है सीपी है वो है 60, दूसरे की है 65 और अभी अभी हमने निकाली 62। देखो 62 आ रहा है, 60 और 65 के बीच में आ रहा है, हमारी सीपी में भी कन्वर्ट हो गया है और हमारा सीपी जो है दोनों के बीच में भी आ रहा है। अब हम सीधा गैप निकालेंगे, इनका गैप आएगा इधर, इनका गैप आएगा इधर, तो थ्री इज टू टू आ गया हमारा फाइनल आंसर। सिंपल, हमने कुछ नहीं किया, हमने इस एसपी को प्रॉफिट के साथ देखा और हमने इसको सीपी में कन्वर्ट किया, सीपी हमने लिखी यहाँ पर, पहली और दूसरी की तो दी हुई थी और हमने अपना फाइनल आंसर निकाल दिया। अब आ गया हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। अभी तक हम कर रहे थे प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर के बेस पर एलिगेशन, अब आ गया आ, हमारा पार्टनरशिप के बेस पर, नहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट के बेस पर। तो अब आ गया कि एक थर्टी फोर हंड्रेड रुपीज़ है, उसने दो स्कीम में लगाए, यानी थर्टी फोर हंड्रेड का कुछ पार्ट पी वन एक में लगाया होगा, कुछ पार्ट पी टू दूसरी स्कीम में लगाया होगा। पहली स्कीम में उसको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है टेन परसेंट का, दूसरी स्कीम में उसको मिल रहा है ट्वेल्व परसेंट का, लिखा है ना ये टेन और ट्वेल्व परसेंट। एक साल के बाद उसने three hundred and sixty rupees as interest कमाया दोनों स्कीम्स से। ठीक है, इतनी चीज़ समझ आई, उसने थ्री सिक्सटी रुपीज़ कमाया दोनों स्कीम से। तो अभी हमारी पहली जो थी जो आइटम वो थी परसेंटेज में, दूसरी आइटम भी परसेंटेज में थी, तीसरी आ गई हमारी वैल्यू में। तो हम क्या करेंगे,
हम अपनी इस वैल्यू को और इस वैल्यू को जो परसेंटेज है इसको हम वैल्यू में कन्वर्ट कर देंगे। देखिए हम इसको भी परसेंटेज में कन्वर्ट कर सकते थे, कैसे कि 360 का इंटरेस्ट लग रहा है 3400 पर, 360 डिवाइडेड बाय 3400 इंटू 100। पर ये चीज़ मैं करके देख चुका हूँ, हमारा आंसर जो है पॉइंट्स में आ रहा है, परसेंटेज जो है पॉइंट्स में आ रही है। तो हमें पॉइंट्स जो है ना, जो फ्रैक्शंस हैं, डेसिमल्स हैं, उनको जितना इग्नोर हो सके उतना इग्नोर करना है, क्योंकि वो चीज़ हमारी जब सब्ट्रैक्शन पे की बात आएगी उस पर हमें प्रॉब्लम दे देंगे। या तो हमारा सीधा सीधा आ जाए ना टेन पॉइंट फाइव या सेवन पॉइंट फाइव, सिक्स पॉइंट फाइव, तो हम ऐसी वैल्यूज़ को हम सीधा सीधा माइनस भी कर सकते हैं। पर हमारी आगे टेन पॉइंट फाइव वन टू, इस वैल्यू का क्या करोगे? अगर आप इसको सिर्फ टेन पॉइंट फाइव भी लोगे ना तब भी आपका पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। इसीलिए हमें डेसिमल्स अगर जो है पॉइंट फाइव तक आ रहे हैं, यानी वन डिजिट तक डेसिमल के बाद आ रहा है, तो हम डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं। अदरवाइज आप कोशिश कीजिए कि डेसिमल्स के साथ आप पंगे ना लो। तो हम इस दो परसेंटेजेस को कन्वर्ट कर देंगे वैल्यूज़ में। तो कैसे होगा वो देखिए, आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने ए बी लिख लिया, सी तो है आपके पास तीन सौ साठ, इतनी चीज़ तो पता है आपको, पता है इसकी कुछ वैल्यू होगी, इसकी कुछ वैल्यू होगी, और जो थ्री सिक्सटी है इन दोनों के बीच आ रहा होगा। तो देखते हैं क्या होगा। सबसे पहली चीज़, आपने अगर टेन परसेंट लगाया थ्री फोर ज़ीरो ज़ीरो पे तो आपकी क्या वैल्यू आएगी, थर्टी फोर हंड्रेड का टेन परसेंट क्या होता है, तीन सौ चालीस, ये वैल्यू आएगी। नेक्स्ट आपने ट्वेल्व परसेंट लगाया थ्री फोर ज़ीरो ज़ीरो पे, तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, थ्री फोर ज़ीरो ज़ीरो पे पहले टेन परसेंट लगाते हैं, फिर टू परसेंट लगाते हैं, उससे हमारा आंसर आ जाएगा। थ्री फोर ज़ीरो ज़ीरो पे टेन परसेंट लगाओगे आपके पास थ्री फोर्टी आएगा, थ्री फोर ज़ीरो ज़ीरो पे टू परसेंट लगाओगे आपके पास सिक्सटी एट आएगा। तो इन दोनों का सम आपके पास चार सौ आठ आ गया। इतनी चीज़ क्लियर हुई। तो हमारे पास फाइनल वैल्यू क्या आई, ए की हुई तीन सौ चालीस, बी की हुई चार सौ आठ और सी की गिवन थी तीन सौ साठ। अब आप देखिए तीन सौ साठ चार सौ, तीन सौ चालीस से बड़ा है और चार सौ आठ से छोटा है, तो हमारी कंडीशन जब सारी की सारी सेटिस्फाई हो गई हुई है। अब हम सीधा सीधा गैप निकालेंगे। इनका गैप आया बीस का, इनका गैप आया फोर्टी एट का। फोर से काटते हैं, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर वन ज़ा फोर और फोर टू ज़ा एट। अब ये जो हमारी रेशो आई ये क्या चीज़ है, ये है हमारी इन्वेस्टमेंट की रेशो, यानी कि ट्वेल्व यूनिट्स उसने इन्वेस्ट किए होंगे ए पे और फाइव यूनिट्स उसने इन्वेस्ट किए होंगे बी पे। टोटल उसने कितनी इन्वेस्टमेंट की, सेवनटीन यूनिट्स की। सेवनटीन यूनिट्स की टोटल इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है थर्टी फोर हंड्रेड। तो सेवनटीन को जब हमने कंपेयर किया थर्टी फोर हंड्रेड से, वन की वैल्यू आ गई टू हंड्रेड। इतनी चीज़ क्लियर हुई। अब उन्होंने क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है, calculate sum invested in first scheme. First scheme में उसने ट्वेल्व यूनिट्स की इन्वेस्टमेंट की हुई है, तो ट्वेल्व को जब आप टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी फोर हंड्रेड आ जाएगा आपका वो अमाउंट जो उसने फर्स्ट स्कीम में इन्वेस्ट किया हुआ है, और हमारा ऑप्शन बी आ गया हमारा फाइनल आंसर। ये चीज़ समझ आई। हमने क्या किया, हमने देखा या तो हम इस टर्म को इससे डिवाइड करके परसेंटेज में ले आते हैं, पर हमने देखा वो पॉइंट्स में आ रहा है ten point five something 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 हमारा आ रहा था, तो हमने उस चीज़ का पंगा नहीं लिया क्योंकि वो उसने हमारी सारी कैलकुलेशन ख़राब कर देनी थी। हमने क्या किया, इन दो परसेंटेजेस को आ, हमने कन्वर्ट कर दिया वैल्यूज़ में। कैसे, इसका पहले टेन परसेंट निकाला, वो ए के नीचे लिख दिया,
और इसी टर्म का ट्वेल्व परसेंट निकाला, वो बी के नीचे लिख दिया, सी की हमें टर्म दी हुई थी। बस उसके बाद हमने गैप्स निकाले, रेशियोज निकाली, रेशियोज के कंपेयर किया हमने थर्टी फोर हंड्रेड से और फाइनल आंसर निकाल लिया। बस यही था पूरा कंसेप्ट एलिगेशंस का। ठीक है, कैसे करने हैं क्वेश्चंस ये भी मैं आपको, मैंने आपको समझा दिए। इसी के साथ मैं मिक्सचर एंड एलिगेशन का पार्ट वन एंड करता हूँ। एक्चुअली मैंने सोचा था कि आज के ही वीडियो में हम मिक्सचर्स के भी कंसेप्ट समझ लें, पर वो फिर वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जाएगी और आप थोड़ा बोर होने लग जाएंगे। तो मैथ्स में आपको बोर नहीं होना अगर आपको मैथ्स सीखनी है। तो ये वीडियो हम फ़िलहाल के लिए यहीं पर एंड करते हैं। मिक्सचर्स के कंसेप्ट जो हैं मैं आपको कल की वीडियो में समझा दूंगा, ठीक है। तो एलिगेशंस तो आपने कल तक पढ़ ही ली होगी, एक क्वेश्चन भी दे दूंगा आपको कल की वीडियो में प्रैक्टिस करने के लिए, उससे आपके एलिगेशन की रिवीजन भी हो जाएगी। तो इसी के साथ हम अपना पार्ट वन भी एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे Quant Study चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे Quant Study चैनल्स की जितनी वीडियोस हैं वो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उनके भी कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएं। Thank you so much.